शालाओं में जो गणवेश प्राप्त होती है, इसकी ऑनलाइन एंट्री कैसे करें, आज इसे हम देखेंगे। जैसे कि हमें पता है कि कक्षा एक से आठ तक के छात्रों को निःशुल्क गणवेश प्रदाय की जाती है। इसके लिए या तो जो राशि है वो सीधे छात्रों के खाते में दे दी जाती है, या फिर दो जोड़ जो गणवेश है वो स्व सहायता समूह के माध्यम से छात्रों को प्रदाय की जाती है। आज हम देखेंगे कि जो स्व सहायता समूह के माध्यम से छात्रों को गणवेश प्राप्त हुई है, इसकी ऑनलाइन एंट्री कैसे करना है। तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल में Mshiksha_mitra को ओपन कर लेना है, क्योंकि Mshiksha_mitra के माध्यम से ही हम निःशुल्क गणवेश की जो जानकारी है वो दर्ज कर सकते हैं। तो इसके लिए जैसे ही हम Mshiksha_mitra ओपन करेंगे, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, जहां एरो पर क्लिक करके हमें आगे प्रोसेस कर लेना है। जब हमने आगे प्रोसेस किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया है यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन ट्रैकिंग। हमें सिंपली इस ऑप्शन को ओपन कर लेना है। अब जैसे हमने ओपन किया तो यहाँ पर दो ऑप्शन आए हुए हैं। सबसे पहले आपको मास्टर डाटा डाउनलोड करना होगा। यहाँ पर सीधे आप गणवेश प्राप्ति दर्ज नहीं कर सकते। इसके लिए आपको सबसे पहले तो मास्टर डाटा डाउनलोड कर लेना है। इसके लिए सिंपली इस ऑप्शन पर क्लिक करें। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक मैसेज आएगा कि आप, अ, मास्टर डाटा डाउनलोड करना चाह रहे हैं, यस पर क्लिक कर दें। जैसे आप यस पर क्लिक करेंगे तो थोड़ी प्रोसेस होगी और मास्टर डाटा डाउनलोड सक्सेसफुली हो जाएगा। अब आप गणवेश प्राप्ति दर्ज कर सकते हैं। इसके लिए जो सेकंड ऑप्शन है इस पर क्लिक करें। जैसे हमने क्लिक किया तो यहाँ पर सेशन आपको सेलेक्ट करना होगा, जो सत्र है वो सेलेक्ट करना है। तो जैसे हम क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं 2020-21 से लेकर 2023-24 तक का जो सत्र है वो यहाँ पर शो होने लगा है। लेकिन इसमें बता दें कि वर्तमान में अभी केवल आप 2022-23 इसकी जो ऑनलाइन जानकारी है वो दर्ज कर सकते हैं। 23-24 के जो ऑप्शन है अभी ओपन नहीं हुए हैं, तो 22-23 में जो गणवेश छात्रों को प्राप्त हुई है वो आपको यहाँ पर दर्ज करना है। तो हम यहाँ से 22-23 सेलेक्ट कर लेते हैं और इसके उपरांत सुरक्षित करें इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी शाला में किस स्व सहायता समूह के द्वारा गणवेश प्रदान की गई है उसका नाम आ जाएगा और इसकी संख्या आ जाएगी कि कितनी गणवेश छात्रों को प्रदान की गई है, जिसमें बालक को कितनी मिली है और बालिका को कितनी गणवेश दी जा रही है, वो जानकारी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगी। अब एंट्री करने के लिए आपको जो थ्री डॉट दिखाई दे रहे हैं इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो नीचे ऑप्शन आएगा गणवेश प्राप्ति दर्ज करें, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे हमने इसे ओपन किया तो आप देखेंगे कि यहाँ पर सबसे पहले तो हमें कक्षा सेलेक्ट करना है। अब कक्षा, यहाँ पर प्रत्येक कक्षा की जानकारी आपको अलग-अलग सेलेक्ट करना होगा। अब जैसे हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं चूंकि हमारी एकीकृत शाला है एक से आठ की, तो यहाँ पर कक्षा एक, दो, तीन, चार और कक्षा छः, सात आई हुई है, जिनमें हमें गणवेश प्राप्ति की जानकारी दर्ज करना है। अब आपके मन में प्रश्न आता होगा कि कक्षा पाँच और आठ क्यों नहीं प्रदर्शित हो रही है, तो इसमें बता दें कि सत्र 2022-23 में कक्षा पाँच और आठ के छात्रों को जो गणवेश की राशि है वो सीधे इनके खाते में ट्रांसफर की गई थी।
और शेष जो कक्षाएँ हैं, जैसे कक्षा एक से चार तक और कक्षा छः और सात, इन कक्षाओं में स्व सहायता समूह के द्वारा छात्रों को गणवेश प्रदान की जाएगी। तो हमें यहाँ से कक्षा सेलेक्ट कर लेना है, जैसे हम कक्षा एक सेलेक्ट करते हैं। इसके उपरांत गणवेश किस दिनांक को प्राप्त हुई है वो दिनांक यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। तो जो भी डेट हो वो आपको सेलेक्ट कर लेना है क्लिक करके, जैसे हम एग्जाम्पल के लिए डेट सेलेक्ट करते हैं। इसके बाद में गणवेश संख्या बालक, अब गणवेश की संख्या बालक की जो आपने एक्सेप्ट किया है वो संख्या यहाँ पर फिल करना है। एग्जाम्पल के लिए मान के चलते हैं कि हमने आठ जो संख्या है वो एक्सेप्ट किया है तो हम यहाँ पर आठ फिल करते हैं। इसी प्रकार गणवेश की संख्या बालिका, बालिका के लिए कितनी गणवेश आपने एक्सेप्ट किया है वो संख्या आपको यहाँ पर फिल करना है। अब यहाँ पर नीचे देखेंगे कि दो ऑप्शन और दिए गए हैं रिजेक्ट वाले, कि बालक के लिए कितनी गणवेश आपने रिजेक्ट किए हैं और बालिका के लिए कितनी रिजेक्ट की गई है। तो यहाँ पर यदि आपने रिजेक्ट किया हो तो वो संख्या आपको फिल कर देना है, और यदि रिजेक्ट नहीं किया है तो आप जीरो इसमें फिल कर सकते हैं। जैसे हम जीरो कर देते हैं, रिजेक्ट नहीं किया है। तो इस प्रकार से कक्षा एक में हमने यहाँ पर जानकारी दर्ज कर दी। अब नीचे स्क्रीन आप करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सुरक्षित करने का एक ऑप्शन आया हुआ है। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि आपको कक्षावार अलग-अलग गणवेश की जानकारी दर्ज करना होगा। यहाँ पर कक्षा एक आपने सेलेक्ट किया, इसकी संख्या यहाँ पर दर्ज कर दिया और इसके उपरांत सुरक्षित करें इस ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो संबंधित कक्षा में गणवेश प्राप्ति की जानकारी दर्ज हो जाएगी ऑनलाइन Mshiksha_mitra के माध्यम से। इसी प्रकार अब आपको अगली कक्षा के लिए यहाँ से कक्षा सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कक्षा दो सेलेक्ट कर लें और डेट जो भी हो वो सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर आपको संख्या सेलेक्ट कर लेना है और सुरक्षित करें। इस प्रकार जैसे ही आप सुरक्षित करने वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो संबंधित कक्षा की गणवेश प्राप्ति की जो जानकारी है वो Mshiksha_mitra के माध्यम से ऑनलाइन दर्ज हो जाएगी। तो इस प्रकार सत्र 2022-23 के लिए गणवेश प्राप्ति की जो जानकारी है वो हम Mshiksha_mitra के माध्यम से ऑनलाइन दर्ज कर सकते हैं। ये थी गणवेश की जानकारी ऑनलाइन दर्ज करने संबंधी एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारियों के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।